इसी बीच हवारेसत बीजेपी नेता अभिमन्यू कुमार जी जूट गए अभिमन्यू जी आर्नाइन टीवी में आपका बहुत बहुत सुवागत है लेकिन जिस तरह से आज सदन की कारवाई शुरू होने जा रहे उससे ठीक पहले इसी विधायकों का और इस धर्णाव प्रदर्शन में कॉंग्रिस की सदस्य भी शामिल हो गए हैं किस तरह से आप देख रहें इस चुनौती को और कॉंगर्स के सदस्य इस धर्ना प्रदेश्टर्श्टर्श में शामिल हुए है मुद्दे कही है सर चाहे वो महंगाई हो जिन मुद्दों को लगातार लेकर प्रदेश सरकार को गेरते नजर आने चाहे वो महेंगाई हो बिरुजगारी हो किसानों का मुद्दा हो इन तमाम मुद्दों को लेकर वो पहले जो सदन के अंदर गुसने से पहले जिस तरह से मुद्दे गुंचते दिखाई देंगे वो सदन के बाहर पहले से ही गुंचते दिखाई दे रहे हैं सर लेकिन जो पुद्धे आपने बताए हैं जी अभी जो महंगाई है वो यह यह चार परसंट के चार और पाथ के पीछ में जिसकी जब महंगाई के एक समय होता कि यह दाया रही थी जहाता है वेरोजारी का मुद्ध है तो पांच करोन इस देश में नोकिया है अभी तक कुल मि पांच करते हैं तो सबको रोजगार मिले ताकि लोग कोई भी आतना हो जिसके जीओ को पार्जिन का साधन ना हो उसके राजबर के लिए जो जो की सम्भाव साहता है अवसर है वो मिंद्रा बैंक के यूजदा के तू हम उसको सबको दे रहे हैं ताकि अरो रही सेक्टर को उसके रोजगार से जुड़ें लेकिन अविपन्यू जी लेकिन जिस तरह से सदन की कारवाही शुरू होनी है और जैसे कि सरदली बैटक में भी अपील की गई थी कि सुचारू रूप से सदन की कारवाही चले और हर मुद्दे पर चर्चा होगी जवाब भी दिया जाएग लेकिन सदन की कारवाही से पहले इस तरह से धरना परदर्शन ये मुद्दे तो सदन के अंदर भी उठाई जा सकते विपक्ष की तरह से लेकिन जिस तरह से कारवाही से पहले ये धरना परदर्शन हो रहा है नारिबाजी सरकार के खिलाफ क्या साबित करना चाता है विपक प्रश्मिलकर तब जनता के लिए काम करते हैं यह तो इस पर आप से संस्थत में मुट्वेनाव रागत वहां चाहर तक बहस नागर के वहां पर सरकार की कमें को इंगीत करें और अपने रचनात में शुजाओ दें लोगा कल्यानों पहली बार इस सरकार में जो देखे हमारा म कि जब तक ग्रामिर अर्थवरस्ता नहीं सुद्रेगी जब आप चिस लाग करोर पर प्रावदान बजट में किया गया है जी तो हम चईदिशा में जा रहे हैं आप लोग तो सरक अधब उठा रहे हैं लेकिन अब विपक्ष जिस तरह से इहां पर यह आरोपी लगाता कि धर्णा प्रदर्शन के जरीए हम कही न कहीं जनता के हित की बात ही यहां पर करते नजर आ रहे हैं और उनका यह आरोप है कि सरकार सदन के अंदर इन मुद्दों पर जवाब नहीं देती है जिसके चरते वो सदन के बाहर इसमें अपनी आवाज को बुलंद करते नजर आ कि जरता ने हमें भरोसा किया उस वरोसे के तहती हम कदम उठा रहे हैं लेकिन जिस तरह से विपक्ष की तरफ से अब नारे बाजी करते हुए सरकार के खिलाप आवाज को बुलंद किया जा रहा है और इसी पर जद जानकारिक लिए हमारे समधाता नरिंद्र यादव लाइव जूड़ गए हैं और उनसे जान लेते हैं कि क्या कुछ चलचल वहाँ पर देखने को मिल रही है फिलाल नरिं जनकरना की जाए विकास बिरोधी ये सरकार है तमाम चीजे है रसोई गैस के दामों में चाहे ब्रिद्धी हो चाहे किसानों की समस्या को लेकर हो आप देख सकते हैं यह तमाम विधायक यहां पर मौजूद हैं यहां पर समाजवादी पार्टी के परदेश सद्यक्ष नरे लग लग मैसेज देने की कोशिश कहीं ना कहीं नजर आ रही है लेकिन हम चाहेंगे क्योंकि बड़ी संक्या में यहां पर सदन के बाहर इन मुद्धों को उठाने की क्या बज़ा बिलकुल हम बात करेंगे हमारे साथ मोजूद राजे से अदर मेलसी हैं और गयस सिलेंडर लेके आए हैं और जिस पर गयस की महगाई का जिक्रिये कर रहे हैं कि लगतार गयस महगी होती जा रही है आप देख सकते हैं परदर्शन में बैठे हैं आपको सदन में बात उठान जंता पार्टी की सरकार में लगातार महंगाई बढ़ रही है लेकिन भारती जंता पारटी की सरकार है चाया केंदर की हों चाया राजी की हो महंगाई39 के नाम पर नहीं बात करना चाहती है कल यह 700 ह 30 सिलंडर पर बढ़ाने का काम किया है दिल्ली हुआ हुआ उसका भुगतना पुरे धेश को पढ़ रहा है कि चुनाओं में कोई चर्चा नहीं थी महंगाई की कि भारतिय जंता पार्टी विकास पर नहीं बात करना चाहती है बिरुजगारी पर नहीं बात करना चाहती है किशान आत्म हत्या कर रहा गरना भुकता नहीं हो रहा धान विचोलियों के माध्यम से खरीदा जा रहा लेकिन किशानों के नाम पर नहीं बात करना चाहती है भारत पर आज हम धरना दे रहें सदन में भी आप लोग अपनी बात उठा सकते हैं आप लोग यहां तक्थिया लेके आए हैं क्या सदन हंगामेदार रहेगा क्या सदन में आप अपनी बात रखेंगे की विरोधी होगा ने सदन में भी समाजवादी जनता के मुद्दे उठाने की लंबा समय है पर दर सदन चल रहा है देखे लगातार प्रदेशन की इसलिए जरूरत पड़ रही है कि लगातार बीजेपी सरकार जनता के साथ में अन्याय कर रही है मैंगाई बढ़ रही है आरक्षल खतम कर दिया हम भैकवड़ों से क्यों घबरा रही है यह इनको की तरह द्वस्त हो गई है मैंगाई चरम सीमा पर बढ़ चुकी है गैज सिलिंडर 900 रूपाय का हो गया है जो 12,000 का सोचाले नहीं बनवा सकता वो 900 रूपाय का सिलिंडर कहां से बरवाएगा बिल्कुल आप देख सकते हैं कि इस समय परदर्सान जारी है समाजवादी पार्टी के विधायकों का ये लोग नारे बाजी कर रहे हैं बिल्कुल बेहाती गैमा गैमी यहाँ पर देखने को मिल रही है नरेंद्र फिलाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुडने के लिए क्योंकि यहाँ पर गर्मा गर्मी माहूल जो है वो देखने को मिल रहा है लेकिन जो सदन के बाहर मुद्धे गुंचते नजर आ रहे हैं वो सदन के अंदर किस तरह से गुंचते नजर आएंगे वो देखना होगा लगातार हमारे समधाता नरिंदर यादव भी हमार साथ बने हुए थे और उनसे भी हम अपडेट लेते रहेंगे इस गैमा गैमी को लेकर फिलाल बहुत बहुत शुक्रिया नरिंदर आपका जुड़ने के लिए